सो फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश शासन में एक और बार वैकेंसीज यहाँ पर रिलीज़ कर दी गई। सबसे पहले आप लोग हेडिंग पढ़ें। इस बार जो नोटिफिकेशन यहाँ पे जो रिलीज़ हुआ लिखा है school of planning and architecture Bhopal. तो देख सकते हैं भोपाल में जो कार्यालय है school of planning and architecture, इनके द्वारा रिक्रूटमेंट यहाँ पे ये रहने वाला है। वेरियस अलग अलग नॉन टीचिंग पोस्ट पे ये रिक्रूटमेंट यहाँ पर जारी हुआ और देख सकते हैं लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है 2 अप्रैल 2023 को ये जानकारी ऑफिशियली आपको वेबसाइट पे प्रोवाइड यहाँ पे करा दी गई। वेरियस अलग अलग पोस्ट इसमें आप पे शामिल की जा रही। इसमें GRADUATION कैंडिडेट्स अप्लाई करें, DIPLOMA कैंडिडेट्स बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं और इसमें मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट्स बिल्कुल आप लोग यहाँ पे इसमें आवेदन कर सकते हैं। और बताना चाहता हूँ ये All india vacancy है, आप किसी भी राज्य से हैं, किसी भी स्टेट से हैं, ऑल इंडिया कैंडिडेट बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ पे इन वैकेंसी को अप्लाई कर पाएंगे। और इसके लिए दोस्तों आपको एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पे फिल करना होगा। एप्लीकेशन फॉर्म आपको कहाँ मिलेगा, एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने की लास्ट डेट क्या रहेगी, ये जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। बने रहे इस वीडियो के लास्ट तक। आप चाहें तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और इसी वीडियो के नीचे जाकर सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लीजिए। मध्य प्रदेश शासन की हर वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे भी पाते रहें। तो बिल्कुल शुरुआत करते हैं अपना अपडेट को, बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो भोपाल में ही आप लोगों को ज्वाइनिंग मिलेगी। साफ-साफ यहाँ पे लिखा हुआ है vacancies to work at its campus. तो जो इसका कैंपस है भोपाल में, वहीं आपको जो है ज्वाइनिंग मिलने वाली है। और शुरुआत में ये भी लिख दिया गया कि applications are invited from Indian nationals. तो मीन्स ऑल इंडिया जो भी कैंडिडेट्स अप्लाई करना चाहते हैं बिल्कुल आप लोग यहाँ पे आवेदन करें। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एमपी वालों के लिए वैकेंसी है, किसी भी राज्य से, किसी भी स्टेट से बिल्कुल अप्लाई कर दें। तो देखिए कौन-कौन सी नॉन टीचिंग पोस्ट है, कितने पद हैं, सैलरी पैकेज आपको कितना मिलेगा। तो देखिए शुरुआत में ग्रुप ए की वैकेंसी आएंगी। तो देखिए ग्रुप ए में लाइब्रेरियन की पोस्ट है और मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट है, इसके बाद टेक्निकल ऑफिसर की पोस्ट है, सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर की पोस्ट है। तो अनरिजर्व में यहाँ पे देखिए एक एक पद में यहाँ पे शामिल यहाँ पे कर लिए गए, सिर्फ एक एक पोस्ट यहाँ पे चारों कैटेगरीज में ये शामिल की गई। इनका सैलरी पैकेज आपको बता दिया गया, लेवल 10 आप लोगों को जो वेतन है पर मंथ बेसिस पे आपको दिया जाएगा। आपका जो सैलरी का जो रेंज है इतना आपको पर मंथ बेसिस पे ये सैलरी आपको दे दी जाएगी। बात करते हैं जो अगली पोस्ट है, ये रहेंगी दोस्तों ग्रुप बी की। तो ग्रुप बी में देखिए कौन-कौन सी पोस्ट है, पर्सनल असिस्टेंट, इसके साथ साथ जूनियर सुपरिंटेंडेंट या फिर एमएसए। तो यहाँ पे देखिए पर्सनल असिस्टेंट की एक पोस्ट है अनरिजर्व में, और यहाँ पे देखिए जूनियर सुपरिंटेंडेंट की एक पोस्ट यहाँ पे और एक पोस्ट यहाँ पे, तो मीन्स दो पद इसमें शामिल यहाँ पे कर लिए गए। लेवल 6 आपको इसमें सैलरी मिलेगी जो ग्रुप बी की पोस्ट है, आपका सैलरी पैकेज की जो रेंज है इतनी रहने वाली है। इसके बाद देख सकते हैं ग्रुप सी की पोस्ट आ चुकी है, junior assistant, technical assistant, library assistant, communication system operator. तो ये ग्रुप सी की पोस्ट है।
और इनमें भी देखिए एक एक पद यहाँ पे शामिल यहाँ पे कर ली गए। टोटल जो है चौदह पदों पे ये रिक्रूटमेंट यहाँ पर जारी हुआ। और ग्रुप सी की यहाँ पे जो पोस्ट है, यहाँ पे देखिए लेवल थ्री आपको सैलरी पैकेज आपको दिया जाएगा। ये सैलरी की रेंज आपकी पर मंथ बेसिस पे आपको दे दी जाएगी। अब दोस्तों देखिए इसमें क्वालिफिकेशन के बारे में क्या जानकारी है, तो देखिए क्वालिफिकेशन का कॉलम इसमें आप लोगों को यहाँ पे प्रोवाइड करा दिया गया। लाइब्रेरियन की पोस्ट के लिए मास्टर डिग्री चाहिए, इसी फील्ड में एक्सपीरियंस भी इसमें आप लोगों से मांगा जा रहा है। इसके बाद जो मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट है इसमें आपको एमबीबीएस की डिग्री चाहिए और इसमें जो है आपको पोस्ट ग्रेजुएट क्वालिफिकेशन है, आपको एमडी है तो भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। टेक्निकल ऑफिसर की जो पोस्ट है इसमें एमटेक कैंडिडेट्स अप्लाई करें, इन फील्ड्स में आपके पास एमटेक होना चाहिए दो साल के रेलेवेंट एक्सपीरियंस के साथ। इसके बाद जो सिस्टम एडमिन की जो पोस्ट है इसमें आपको एमटेक आईटी या फिर साइंस, कंप्यूटर साइंस या फिर एमएससी हो आईटी या फिर कंप्यूटर साइंस में एमसीए कैंडिडेट्स और जो इंजीनियरिंग कैंडिडेट्स हैं कंप्यूटर साइंस में आईटी में आप लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। दो साल का एक्सपीरियंस इसमें आपको चाहिए। इसके बाद देखिए पर्सनल असिस्टेंट, तो ये पोस्ट आ चुकी है। कोई भी बैचलर डिग्री इसमें आप लोगों से मांगी जा रही है और डिप्लोमा स्टेनोग्राफी में आपके पास यहाँ पे होना चाहिए और टाइपिंग की नॉलेज भी आपको यहाँ पे रहना चाहिए। तीन साल का एक्सपीरियंस आपको इस पोस्ट के लिए चाहिए। इसके बाद जूनियर सुपरिटेंडेंट या फिर मल्टी स्किल असिस्टेंट, तो ये पोस्ट है, इसमें मास्टर डिग्री चाहिए और आपको यहाँ पे जो है डीसीए का आपको यहाँ पे कंप्यूटर कोर्स आपको यहाँ पे चाहिए। पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा है कंप्यूटर एप्लीकेशन में, आप लोग भी अप्लाई करें। तीन साल का एक्सपीरियंस इस पोस्ट के लिए मांगा जा रहा है। इसके बाद जूनियर असिस्टेंट, तो इसमें बैचलर डिग्री चाहिए, कोई भी बैचलर डिग्री चलेगी और कंप्यूटर की नॉलेज आपको यहाँ पे रहना चाहिए। और यदि आपके पास एक्सपीरियंस है तो अच्छी बात है, नहीं भी है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। ये डिज़ायरेबल बोला गया है, कंपलसरी नहीं बोला गया है। और यहाँ पे जो है रूटीन लेटर्स जो होते हैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको जो है इंडिपेंडेंटली आना चाहिए। ये नॉलेज आपको यहाँ पे लेटर्स को फॉर्म करने की यहाँ पे होना चाहिए। इसके बाद टेक्निकल असिस्टेंट, तो ये पोस्ट है, इसमें बैचलर डिग्री मांगी जा रही पीजीडीसीए के साथ और एक साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस आपसे मांगा गया। इसके बाद लाइब्रेरी असिस्टेंट की पोस्ट है, इसमें एक पद है और कोई भी ग्रेजुएट डिग्री है या फिर आपके पास डिप्लोमा है या फिर सर्टिफिकेट कोर्स है लाइब्रेरी साइंस या फिर आईटी का और एक साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस है, बिल्कुल अप्लाई कर दें। लास्ट में इसमें कम्युनिकेशन सिस्टम ऑपरेटर, तो ग्रेजुएट डिग्री इसमें आप लोगों को चाहिए और एक साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है इसी फील्ड के अंतर्गत और आपके पास यहाँ पे कंप्यूटर का डिप्लोमा सर्टिफिकेट है रेपुटेटेड इंस्टीट्यूट से, बिल्कुल आप लोग यहाँ पे इस पोस्ट के लिए आवेदन कर पाएंगे। देखिए आपको इसमें अप्लाई किस तरीके से करना है, तो आप लोगों को बोला जा रहा है कि गूगल फॉर्म की जो लिंक है आपको प्रोवाइड करा दी गई। गूगल फॉर्म आपका फिलअप हो जाएगा, फिर उसके बाद प्रिंट आउट जो आपका निकलेगा, प्रिंट आउट को आपको डॉक्यूमेंट्स के साथ ये आपको सेल्फ अटेस्ट करके ये आपको एड्रेस पे आपको ये भेजना होगा। मीन्स सिंपल सी बात है, ऑनलाइन अप्लाई भी करना है और फिर आपको ऑफलाइन आवेदन भी आपको यहाँ पे करना होगा।
तो यहाँ पे देखिए अप्लाई करने के लिए ये गूगल फॉर्म की लिंक आपको दे दी गई है, इसके थ्रू आप लोग जो है अपना आवेदन कर देंगे। और देखिए आप लोगों को डेट्स बता दी गई है, दो अप्रैल से ये फॉर्म फिलअप यहाँ पे शुरू हो चुके हैं और दो अप्रैल से फॉर्म भरना आप लोग यहाँ पे चालू यहाँ पे स्टार्ट यहाँ पे कर दिए गए। और इसकी जो लास्ट डेट है देखिए उन्नीस मई दो हज़ार तेईस शाम के पाँच बजे तक का समय आप लोगों को दिया जा रहा है। और यहाँ पे देखिए last date of receipt of application at S P A, तो जो इसका कार्यालय है और आप लोगों को ऑफलाइन आवेदन भी करना है तो देखिए इकतीस पाँच दो हज़ार तेईस इस डेट तक आपका आवेदन पहुँच जाना चाहिए। इसमें फ़ीस का पेमेंट भी करना है तो ग्रुप ए की जो पोस्ट है जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस पाँच सौ रुपये का फ़ीस है। और इसमें जो ग्रुप बी और ग्रुप सी की पोस्ट है ओबीसी जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए तीन सौ रुपये का ये फ़ीस का पेमेंट है। S C S T P W D और महिला किसी भी कैटेगरी की हो तो आप लोगों के लिए फॉर्म फ्री है। आप लोग जो है आ, कोई भी फ़ीस का पेमेंट करने की आपको यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। और जो ऑफलाइन आवेदन करेंगे मीन्स लिफाफे में आप लोग जो है भेजेंगे ऑनलाइन आवेदन के बाद, तो इसका जो एड्रेस है वो आपको यहाँ पे बता दिया गया है। इस पते पर आप लोगों का आवेदन पहुँच जाना चाहिए। तो दोस्तों वैकेंसी की जो भी इन्फॉर्मेशन थी इसमें मैंने यहाँ पे कवर की। और ऑनलाइन अप्लाई करने में यदि आप लोगों को दिक्कत आ रही है तो ये स्टेप बाय स्टेप्स आप लोगों को देखिए स्क्रीनशॉट इसमें आपको यहाँ पे शेयर कर दिए गए हैं। इसके थ्रू जो है आप लोग जो है अपना ऑनलाइन आवेदन करें और जो भी फ़ीस का पेमेंट है ये जानकारी भी इसमें आप लोगों को इसमें दे दी गई है। तो ये वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन मैंने आपको यहाँ पे दी। एमपी गवर्नमेंट का ये रिक्रूटमेंट है और एमपी में जितनी भी वैकेंसी आती हैं और कोशिश यही रहती है कि हमारा चैनल सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे कवर करें। हमारे चैनल से आप लोग जुड़े रहें, आप चाहें तो वीडियो को इसको यहाँ पे लाइक कर सकते हैं और कोई भी वैकेंसी की जानकारी आपसे छूटना नहीं चाहिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लें इसी वीडियो के नीचे जाके। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.